नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त नवीन और वीडियो रहेगी दोस्तों वो documents को लेकर के है कि Schengen visa के लिए अगर आप tourist visa Schengen का डाल रहे हैं तो क्या क्या documents आपको चाहिए होंगे। कुछ लोगों ने यूके के लिए बोला है, कुछ ने कनाडा के लिए, तो वो अलग अलग वीडियोज़ मैं आपको बना करके दे दूंगा। सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये देखना है कि आप जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, एग्रीकल्चर है, डेयरी फार्म है या प्रोफेशन है। ये 4-5 अलग अलग कैटेगरीज हैं जिसके बेसिस पे आपके documents जो हैं वो डिसाइड होते हैं। तो मैं एक एक करके कोशिश करूंगा कवर करने की। वैसे जो इस चैनल पे नए हैं उनको बता देता हूं कि दोस्तों चैनल subscribe कर लेना। बहुत सी इन्फॉर्मेशन हमने फ्री ऑफ कॉस्ट दी है और इन इन्फॉर्मेशंस का फ़ायदा उठा करके लोगों ने सिर्फ 10-10, 12-12 हज़ार में अपने वीज़े लिए हैं और उन्होंने लाखों रुपए बचाए हैं। वीडियोस चेक करेंगे उसके अंदर आपको मिल जाएगा कि कैसे हम लोगों ने लोगों को जो 18-18, 20-20 लाख रुपए तक मांग रहे थे उनसे यूके visa के और शेंगेन के या कनाडा के, उनके 12-12 हज़ार में भी वीज़े आए हैं। सैलरी कोई मैटर नहीं करती, 8,500 वाले का भी visa हमने निकलवा करके दिया हुआ है जिसका 8,500 रुपये पर मंथ की सैलरी थी। तो इस तरह से बहुत से केसेस हैं, जब आप देखोगे तो आपको पता चलेगा। लगभग 15 से ऊपर जो बैन केसेस थे 10 साल के, उनको बैन तोड़वाया और visa दिलवाया। ये जस्ट एक बताने के लिए कि आप जिनकी वीडियोस देख रहे हैं उनको कुछ नॉलेज है या नहीं है। तो मैं सबसे पहले शुरू करता हूँ जॉब वाली प्रोफाइल से। तो जो जिन जिन की जॉब्स हैं, जॉब में भी दो कैटेगरीज होती हैं दोस्तों, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में काम करते हैं या फिर एक नॉर्मल में है, या फिर आप गवर्नमेंट सेक्टर पे हैं। तो ये तीन कैटेगरीज मैं अलग अलग ले लूँगा। अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं तो आपके visa के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। ये मैटर नहीं करता कि आप फोर्थ क्लास में हैं, थर्ड में हैं। फोर्थ क्लास ऑफ कोर्स थोड़ा उसके चांसेस कम होते हैं, लेकिन गवर्नमेंट जॉब है और आज के टाइम में 40,000 तो नियरली अप्रॉक्सीमेटली इतनी तो सभी की सैलरी चल रही है गवर्नमेंट जॉब में। तो जिनकी गवर्नमेंट जॉब है और वो अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर कर लेना। आपको इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपकी इंडिया के अंदर जो टाई अप है वो बहुत स्ट्रॉन्ग माने जाते हैं। तो इस तरह की जो प्रोफाइल्स हैं वो डरने की बात नहीं है। आपका बैंक बैलेंस जो है वो सिंगल के लिए लगभग 4 या 5 लाख हो तो बहुत बढ़िया है। 3 लाख पे भी visa आता है, 2.5 लाख पे भी आ जाता है, 1.5 लाख पे भी आ जाता है। ऐसा नहीं है कि ना हो, लेकिन ये टाइम पे डिपेंड करता है। तो आप कोशिश करना 4 या 5 लाख आपके सेविंग्स अकाउंट में है, गवर्नमेंट जॉब है, बहुत ईजी आपको visa मिल जाता है। सेकंड जो रहेंगे वो है जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज में काम कर रहे हैं। जैसे प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज में आप काम करते हैं, सैलरी 40-45 थाउजेंड मिनिमम इतनी आपकी होनी चाहिए। अगर इससे कम है तो चांसेस आपके कम हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि visa नहीं निकलते, लेकिन मैं चांसेस की बात करता हूँ तो चांसेस का मतलब ये होता है कि अगर 100 फाइलें लगेंगी तो 100 में से किसको ज़्यादा visa आएगा, किसको नहीं आएगा। तो ऐसे ही प्रोफाइल की बात मैं करूँगा तो उसमें आप कोशिश रखना आपकी 5 लाख प्लस में आपके पास पैसा हो। 3.5 में मैंने बोला निकल जाता है, ऐसा नहीं है, लेकिन आपने जो करना है वो कोशिश रखना है कि 4 या 5 के आसपास आप अपना सेविंग सिंगल में बना करके चले। जब आप कपल की बात करते हो तो 6 से 7 लाख होना चाहिए। मतलब एक बंदे के साथ आप 1.5 से 2 लाख रुपए इंक्रीज कर दोगे बस, ताकि उसमें यह है कि खर्चा कवर हो जाता है। बच्चा साथ में है तो वो फिर 2 साल से कम है या 2 से ज़्यादा है, वो चीज़ें भी हमें देखना होता है। तो ये सभी चीज़ें आप उसमें चेक करके चलोगे।
इसके बाद आपकी जो आती है वो है जो नॉर्मल फर्म में काम करते हैं, जैसे किसी की छोटी मोटी फर्म में काम कर रहे हैं तो भाई वहाँ ऐसा नहीं कि visa नहीं आते, वही बात, लेकिन चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं। या तो आपकी फर्म का जो है वो जैसे वेबसाइट भी हो, आपका गूगल पे भी आ रहा है, तो इस तरह से जब सारी चीज़ें होती हैं तो फिर आप चांसेस आपके बढ़ जाते हैं कि आपका ओपन सोर्स हम बोलते हैं, ओपन सोर्स पे आपकी जो कंपनी है वो वेरीफाई हो रही है कि नहीं हो रही है। नेक्स्ट बात करते हैं जो प्रोफेशन के अंदर आते हैं। प्रोफेशन में जैसे एडवोकेट हो गया है, डॉक्टर्स हो गए हैं, सीए हो गया है, ये सभी प्रोफेशंस के अंदर आते हैं। प्रोफेशनल्स जो लोग हैं उनके visa के चांसेस ऑफ कोर्स ज़्यादा होते हैं क्योंकि एक डिग्री उनके पास है और इंडिया के अंदर उनकी जो वैल्यू है वो थोड़ी ज़्यादा मानी जाती है। बैंक स्टेटमेंट की बात करूँगा तो वही 5 से 6 लाख आपके सेविंग्स में होना चाहिए, इतना आप रखेंगे तो बहुत बढ़िया है। सिंगल है, कपल में है, ये उसी हिसाब से आप इंक्रीज करोगे। नेक्स्ट आप प्रोफाइल रखेंगे जो एग्रीकल्चर में है, तो भाई एग्रीकल्चर वालों के लिए स्पेशली कहूँगा कि आप थोड़ा ध्यान से चलें, क्योंकि एग्रीकल्चर प्रोफाइल अगर आपकी खुद की ज़मीन है, 10 लाख 10 किले 12 किले खुद की ज़मीन है तो बहुत बढ़िया, ऐसी प्रोफाइल्स visa मोस्टली ले जाती हैं। दूसरी तरफ वो है जिनके पास 4 या 5 एकड़ की ज़मीन है, तो भाई आप साइड में अपने डेयरी वगैरह का काम रखें, आप कुछ ना कुछ साइड में ज़रूर रखें ताकि वो जो इनकम है वो इंक्रीज हो जाए। अब एनुअल इनकम की बात करूंगा तो एनुअल इनकम आपकी कम से कम 6 से 7 लाख नेट प्रॉफिट जो है वो आना चाहिए सभी सोर्सेज से मिला करके। तो जैसे आपने 10 लाख की अगर जीरी बेची है, चोना जिसको बोल देते हैं हम, तो अगर आपने 10 लाख की जीरी या चोना बेचा है तो उसके अंदर से आप अपना प्रॉफिट जो है वो रखेंगे ज़रूर। तो नियरली आप 6 लाख 7 लाख अपना प्रॉफिट रखेंगे, 3-4 लाख आप अपना खर्चा निकाल लेंगे। तो इस तरह से आपकी प्रोफाइल जो है वो वेल मेंटेन्ड रहनी चाहिए। बिल्स आपने ज़रूर अपने पास रखने हैं, क्योंकि अगर बिल्स आप नहीं रख रहे हो तो फिर आपके लिए जो है वो मुश्किल हो सकती है, क्योंकि ये हो सकता है कि वो visa ऑफिसर ये देखे कि भाई इसका एक्सपेंसेस कुछ समझ में नहीं आ रहा है। नेक्स्ट इसके बाद जब आ जाता है वो है आपका बिजनेस प्रोफाइल्स वाले। जो बिजनेस प्रोफाइल्स हैं उनके लिए MSME होना चाहिए, शॉप एंड लेबर एक्ट होता है वो होना चाहिए, दोनों में से कोई एक हो कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो फिर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स जो होता है, चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स, उससे आपका सर्टिफिकेट जो होता है वो होना चाहिए। तो इस तरह से कुछ चीज़ें हैं जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, बिजनेस रजिस्ट्रेशन है वो प्रूव करे। उसके बाद आपका करंट अकाउंट, देखिए बिजनेस अकाउंट या करंट अकाउंट जो है वो बहुत हेल्पफुल होता है visa दिलवाने के लिए। अगर वो है तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आप सेविंग से ही सारा लेन देन कर रहे हो तो फिर उसमें चांसेस जो है वो कम हो जाएंगे। तो ये चीज़ें आपको देखना है। और हर महीने का जो प्रॉफिट है आपका वो ITR से मैच करके आप लें। पिछले बार अगर 55,000 की ITR है तो इस बार वो 57-58,000 के आसपास आपकी इनकम जो है वो होनी चाहिए। तो ये सभी चीज़ें हैं दोस्तों, बहुत सी चीज़ें हमें देखनी होती हैं। बाकी आप टीम से जब कांटेक्ट करेंगे तो उनसे एक बारी बात कर लेना। ये सेम ही चीज़ें आपकी यूके में भी आती हैं, यही कनाडा के अंदर आती हैं, कोई अलग चीज़ें नहीं है, बस ड्यूरेशन का फ़र्क हो जाता है। किसी में 6 महीने की स्टेटमेंट है, किसी में 3 महीने की है, और किसी के अंदर स्टेटमेंट मेन होती है, किसी के अंदर बैलेंस मेन होता है, किसी के अंदर टफ फाइनेंशियल टाइज मेन होती हैं, किसी में Family ties मेन होती हैं। तो हर कंट्री का थोड़ा सा अलग चीज़ है, तो टाइमिंग भी बहुत मैटर करती है। जैसे अभी अगर मैं बात करूँ तो न्यू ईयर का टूर जो है वो बहुत बढ़िया है, भगवान की दया से बहुत वीज़े निकल रहे हैं, टचवुड भाई पहले ही कहता हूँ, पता नहीं आगे जो होगा हमें नहीं पता उसका। लेकिन यूके का आप करें, आप शेंगेन का करें तो चांसेस अभी के लिए ज़्यादा होते हैं। तो आपको टाइम भी देखना है कि आप किस टाइम पे फाइल अप्लाई कर रहे हैं। अगर फाइल जो है वो <clears throat> आप उस टाइम पे करें जब टूरिज्म पीक पे होता है तो फिर visa के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। जब <clears throat> आपका ऑफ सीजन होता है उस टाइम में आप visa ना ही अप्लाई करें तो ज़्यादा बढ़िया होगा। बाकी आप सब जुड़े रहे हैं, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद है। Thank you.